वेल्कम बेक टुमाइ यूट्यूब चैनल बेबी हल्थ काइट दोस्तों चुकुंदर सेहत के लिए काफी लापकारी होता है इसमें केल्शियम, मगनेशियम, फास्वोरेस और प्रोटेशियम जैसे पॉर्शक तत्व पाय जाते हैं इसके अलावा चुकुंदर में विटामि चुकुंदर का जूस पीने की सला देते हैं खास कर जब महिला प्रेगिनैट होती है तो उनके शरील में खून की कमी हो जाती है साथी महिलाओं को कहीं करा की शारिक समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है याए दोस्तों health experts बताते हैं कि pregnancy में चुकुंदर का juice पीना काफी फायदे मत होता है pregnancy में चुकुंदर का juice पीने का सही समय सुबा का होता है अगर आप pregnant हैं तो सुबा खाली पेट चुकुंदर का juice पी सकती है इसके अलाबा breakfast और lunch के बीच में भी चुकुंदर का juice या फिर सलाब के तोर पे आप चुकुंदर खा सकती है आप चाहे तो सुबा खाली पेट या mid morning में चुकुंदर का juice पी सकती है चुकुंदर का juice पीने से खुन की कमी दूर होगी और आपको उजावान महसूस होगी इसलिए pregnancy में अपनी राइट में चुकुंदर के juice को या चुकुंदर को जरूर शामिल करें नमबर दो प्रेगनेंसी में चुकुंदर का juice पीने का सही तरीका क्या है दोस्तों health experts बताते हैं कि वैसे तो आप चुकुंदर का juice सीधा तौर पर ही पी सकते हैं जैसे कि आपने चुकुंदर का juice पनाया और उसको काला नमग डाल कर उसका सेवर गर लिया लेकिन अगर आप चुकुंदर और अनार का juice एक साथ पीएंगी तो इससे सेहत को जादा लाब मिलेंगी यानि आप चुकुंदर में अनार का juice मिला कर भी पी सकती हैं या फिर जब आप चुकुंदर का juice बना रही हों तो आप उसमें थोड़े से अनार डाल दें ये दोनों अच्छे से मिक्स होकर एक healthy juice बन जाएंगी नमबर 3 प्रेगनेंसी में चुकुंदर का juice कितना पीना चाहिए दोस्तो प्रेगनेंसी में चुकुंदर का juice लाबकारी होता है लेकिन आपको इसका अधिक मात्रा में सेवन करने से बचना चाहिए आप एक दिन में 100 मिली चुकुंदर का juice ही पी सकती है जो गुंदर का जूस पीने से खून साफ होता है और बिच्चा भी हेल्थी रहता है तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो उम्मीद करती हूँ मेरी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना बोलें फिर मिलूंगी एक न्यूव वीडियो के साथ तब तक के लिए ठेक क्यार इंड बाबाई